So hey guys welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे हम लोग pi network के काफ़ी सारे लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे pi chat के बारे में। अभी अगर आप लोग pi network के एप्लीकेशन ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से आप लोग को pi chat regarding official update देखने को मिल जाएगा। बेसिकली पहले हम खुद का क्रिएट किया हुआ चैनल या फिर दूसरों के चैनल पर मैसेज कर सकते थे, लेकिन हम अभी डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं किसी भी इंडिविजुअल पायनियर को। अगर आपको किसी से कुछ पूछना है या फिर किसी से कोई बात करना है तो आप डायरेक्टली उनको जो है मैसेज कर सकते हो। आप कंपनी के कोई भी चार्ट मॉडरेटर या फिर इवन कंपनी के फाउंडर डॉक्टर निकोलस को भी जो है पर्सनल मैसेज कर सकते हो। तो ये चार्ट को लेकर के एक बहुत ही बड़ा अपडेट है, लेकिन यहाँ पे एक चीज जो आपको जानना जरूरी है वो है कि जब आप किसी को भी मैसेज करोगे तब वहाँ पे आपको कुछ पाई जो है स्टेक करना पड़ेगा। कितने पाई आपको स्टेक करना है ये आपको तभी दिखेगा जब आप डायरेक्ट मैसेज करने जाओगे, क्योंकि हर बारी ये अमाउंट डिफरेंट होते हैं। स्टेक में जितना पाई आपको शो होगा वो पाई स्टेकिंग में चला जाएगा, उसको आप यूज नहीं कर पाओगे। एंड जब सामने वाले से आपका चार्ट अप्रूव होता है तो जो भी पाई आपका स्टेकिंग में गया था वो आपको नॉर्मली फिर से रिटर्न आ जाएगा। स्पैम मैसेजेस अवॉइड करने के लिए यहाँ पे जो है स्टेक का सिस्टम लाया गया है। चलो मैं अभी आप लोगों को शॉर्टली बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको अभी किसी को भी प्राइवेट मैसेज करना है। तो उसके लिए सिंपली आपको pi network के एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे आप देखोगे तो चार्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये ऑटोमेटिकली आपके pi account के साथ ऑथेंटिकेट हो जाते हैं एंड चार्ट ओपन हो जाते हैं। चार्ट ओपन होते ही कुछ ऐसा आपको पेज शो होगा। आपको सिंपली यहाँ पे माई चार्ट पे आना है। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट न्यू चार्ट पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर यहाँ पे जो है आपको यूज़र नेम डालना है, ठीक है। जिनको भी आपको मैसेज करना है उनका यूज़र नेम यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा और उसके बाद क्या मैसेज आप उनको सेंड करना चाहते हो वो मैसेज आपको यहाँ पे लिखना है। Then start a new chat पे जैसे आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे दिख जाएगा कि कितना पाई आपको स्टेक करना पड़ेगा वो पर्टिकुलर इंसान से चैटिंग करने के लिए। उसके बाद जैसे आप स्टेक पे क्लिक करोगे आपका मैसेज बेसिकली उनके पास सेंड हो जाएगा इंस्टेंटली। तो वो अगर आपके चार्ट एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आपका पाई जो है आपको रिटर्न मिल जाएगा और एक्सेप्ट नहीं करते तो आपका पाई जो स्टेक में ही लगा हुआ रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपको चार्ट के रिगार्डिंग ऑफिशियल अपडेट पता चल चुका है। अभी एक और बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, बिल्कुल ध्यान से आपको सुनना है। स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो अभी के टाइम पे काफी सारे लोगों के आईडी जो है वो 100 साल के लिए फ्रीज किया जाता है, यानी कि 100 साल से पहले वो न्यू माइनिंग सेशन स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। ऐसा क्यों होता है, बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए। देखिए ऐसा बेसिकली दो रीजन के वजह से होता है। एक, अगर आप पाई के किसी भी कम्युनिटी गाइडलाइंस को वायोलेट करते हो तो आपका अकाउंट जो है फ्रीज हो सकता है। सभी कंपनी के अपने अपने कम्युनिटी रूल्स होते हैं जिसको आपको फॉलो करना पड़ता है। अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है। दूसरा यहाँ पे एक और बड़ा रीजन है जो कि है बाई सेल करने का। जैसे कि आप लोगों को पता है कोर टीम की तरफ से ये चीज ऑफिशियली आया था कुछ दिन पहले कि आप एनक्लोज मेननेट के दौरान जो है बाई सेल नहीं कर सकते हो। आप pi coin से बाई सेल तभी कर सकते हो जब आपका ओपन मेननेट लॉन्च हो जाएगा। तो अभी आपको पता है एनक्लोज मेननेट चल रहा है। अगर अभी आप बाय सेल करते हो अपने pi coin को या फिर pi को दूसरे क्रिप्टो करेंसी या फिर फिएट करेंसी जैसे इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करने जाओगे तो आपका अकाउंट जो है वो फ्रीज हो सकता है 100 साल के लिए। तो इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान पे रखना है। pi से केवल आप इस टाइम पे जो है पी टू पी ट्रांजेक्शन कर सकते हो, यानी कि pi से आप सामान या फिर कोई भी सर्विसेज ले सकते हो, जो कि 100% लीगल है और pi कोर टीम के तरफ से भी ये चीज़ के बारे में बताया गया है। इसलिए अभी अगर आप देखोगे तो वर्ल्ड वाइड बहुत सारे जगह पे जो है लोग pi coin से सामान वगैरह या सर्विसेज वगैरह ले रहे हैं और इससे pi का यूज केस भी डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है। pi के पी टू पी प्राइस हर एक जगह पे डिफरेंट होता है। कहीं पे 314 डॉलर के अकॉर्डिंग pi को एक्सेप्ट करते हैं, कहीं पे तीन लाख चौदह हजार डॉलर के अकॉर्डिंग pi coin को एक्सेप्ट किए जाते हैं, जिसका प्रूफ मैं आप लोगों को अक्सर अपने वीडियोस पे देता रहता हूं। तो आई होप कि आज के इस वीडियो के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक जैसे pi chat और pi account को लेकर के आप लोगों को सब कुछ समझ आ चुका है। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और pi network के बारे में और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाकर के pi network का प्लेलिस्ट आप लोग चेक कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।